अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस है और जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो चौबीस नवंबर हो चुकी होगी। आज की वीडियो हमारी Honda Atlas कार के हवाले से, HCAR के नाम से मशहूर है गाड़ी की कंपनी, और इसके हवाले से इस कंपनी के, के बारे में काफ़ी सारी न्यूज़ थी, हाइप्स थी, जैसे Pakistan सुजुकी मोटर डीलिस्ट हो रहा है तो ये भी, इसका भी कोई ऐसा सीन होगा। तो मैं इस हवाले से और कंपनी की परफॉर्मेंस, कंपनी करती क्या है और क्या चैलेंजेस हैं, इस हवाले से मैंने क्विक प्रेजेंटेशन बनाई है। तो चलते हैं। सबसे पहले हम एजेंडा की बात करें। आज हम एजेंडा में कुछ चीज़ें कवर करेंगे जिसमें बैकग्राउंड होगा और कंपनी sector के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा कि इस कंपनी को क्या चैलेंजेस होते हैं इस तरह के sector में, खासतौर पर Pakistan मार्केट में। इसके कॉम्पिटिटर्स के बारे में जिक्र होगा, इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के बारे में जिक्र होगा, डिविडेंड के बारे में जिक्र होगा और फिर इसका फ्यूचर आउटलुक के आया कि कैसा रहेगा फ्यूचर में, और फिर लास्ट में एक्शन पॉइंट आया इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, या क्या रहेगा लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म। सबसे पहले इसकी गाड़ी की बैकग्राउंड की बात करें। Honda cars के बारे में मतलब ऐसी ऐसी चीज़ नहीं है, ऐसी कंपनी नहीं है जिसके बारे में सुना नहीं हो। ये बड़ी कॉमन गाड़ी जो Pakistan रोड पे नज़र आती है, आ, और इसकी एक वजह ये है कि इसके अलावा इस टाइप की गाड़ी Pakistan में नहीं बनती। इस जो Pakistan सुजुकी मोटर्स और Honda cars ये हमें नज़र आती है, दो ही असेंबलर्स थे काफ़ी अरसे तक, अब नए ज़रूर आ गए, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन गाड़ी है। करती क्या है ये, बेसिकली माल मंगा, पार्ट्स मंगाती है और फिर इसको असेंबल करती है और फिर बेचती है। इस तरह की कंपनी को चैलेंज क्या होते हैं इस खासतौर पर Pakistan एनवायरनमेंट में। Pakistan का मसला ये है कि Pakistan की वैल्यू पीकेआर है और जो कि डी वैल्यू होती है उस पर काम कोई भी गवर्नमेंट बॉडी नहीं कर रही। इस पर काम तब होगा जब हमारे कोई प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होगा। एक्सपोर्ट नहीं होगा तो इम्पोर्ट ज़्यादा होगा, तो इससे होगा ये कि डॉलर्स की डिमांड बढ़ेगी और डॉलर की वैल्यू बढ़ेगी, पीकेआर डी वैल्यू होगा Pakistan के पॉइंट से। तो अगर डॉलर डिवैल्यू होता है, सॉरी पीकेआर Pakistan रुपीस डिवैल्यू होता है, तो होगा क्या कि ये कंपनी जब पार्ट खरीदने जाएगी तो महंगा खरीदेगी और फिर महंगा लगाएगी। तो गवर्नमेंट क्या करती है इस इस सिनेरियो में जब डॉलर बढ़ रहा होता है तो सबसे पहले बोलती है यार इंपोर्ट रोक लो। इंपोर्ट रोकेगी तो इसके पार्ट्स रुक गए और फिर इस Honda कार में अक्सर बेशतर हम सुनते हैं इन्होंने प्लांट शट डाउन किया है, Honda कार या Pakistan सुजुकी मोटर। तो प्लांट शट डाउन करती है तो वजह यही होती है कि पार्ट ही नहीं मिल रहा उसको, पार्ट नहीं मिल रहा, प्लांट शट डाउन करती है और फिर इसको चैलेंज होता है। एक चीज। दूसरी चीज इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन का इसी से ताल्लुक है। कंपनी गवर्नमेंट ने बोल दिया इंपोर्ट कुछ भी नहीं होगा, कोई भी चीज, गाड़ी भी नहीं, ये भी नहीं, वो भी नहीं, इंक्लूडिंग पार्ट्स। तो ये कंपनी फिर बैठ गई। ये दूसरा चैलेंज। तीसरा चैलेंज इस तरह के sector में, खास Pakistan मार्केट में, ये कि फाइनेंस ऑप्शन बहुत ही कम है या तो नहीं है। रिसेंटली पिछले एक साल, एक डेढ़ साल से ऑप्शन आना शुरू हुए, लेकिन इससे पहले नहीं थे और अभी भी बहुत कम है। Pakistan की डिमांड के हवाले से पॉइंट से बहुत कम है अभी फाइनेंस ऑप्शन। गाड़ी इंस्टॉलमेंट में नहीं मिलती क्योंकि इसकी डिमांड इतनी है, तो कंपनी भी सोचती है कि जब डिमांड इतनी है इनकी गाड़ी तो बिकी जाएगी तो ऑप्शंस क्यों लाए, लेकिन ऑप्शंस लाए तो वॉल्यूम बहुत बढ़ जाएगा लेने वालों का। चौथा और आखिरी फैक्टर जो चैलेंज मुझे नजर आता है, जो कि Pakistan के लिए रेलिवेंट नहीं है क्योंकि हम लोग समझते नहीं इसको रेलिवेंट। मिसाल जैसे कि सेफ्टी एनवायरनमेंट, सेफ्टी का मैंने नहीं ख्याल हमारी गाड़ी बन असेंबल होती है इसमें सेफ्टी का कोई सोचा भी जाता है। पूरी दुनिया में सेफ्टी बैग्स, एयर बैग्स वगैरह होते हैं, हमारे अभी तक कुछ बेसिक वेरिएंट की गाड़ियाँ जो असेंबल होती हैं उसमें एयर बैग्स का सिस्टम ही नहीं है अनफॉर्चुनेटली। दूसरी चीज इन्वायरमेंटल, तो वह बोल ही नहीं सकता कि मतलब Pakistan में इसको भी कंसिडर किया जाता है, जो इस तरह की कंपनी को कंसिडर करना चाहिए, और वो हाई कॉस्ट भी होती है। आ, हम गैस एमिशन का सोचते ही नहीं है, पूरी दुनिया में गैस एमिशन पे काम होता है, Pakistan में अभी भी धुएं वाली गाड़ियाँ असेंबल होती है, चलती है और इन डिमांड है। आखिरी चीज इंफ्रास्ट्रक्चर। इस कंपनी का फ्यूचर ये होता है कि वो इलेक्ट्रिक कार पे जाती है, जो आजकल ज़्यादातर कंपनियां जा रही हैं। अभी हाइब्रिड पे ज़रूर आई है, फुली इलेक्ट्रिक पे नहीं है। इसकी वजह ये कि एक तो Pakistan में एक्सेप्टेंस नहीं है, प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो ये भी एक चैलेंज होता है। तो बाकी ये पूरा पॉइंट था। आखिरी पॉइंट Pakistan मार्केट इरेलीवेंट है। बहुत ही बेवकूफ़ी वाली बात है कि सेफ्टी का भी सोचा जाए, एनवायरमेंटल का भी सोचा जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर का भी सोचा जाए, तो ये रेलिवेंट नहीं बोलूंगा। लेकिन इंडस्ट्री sector को समझाने के लिए मैंने आपको लिस्ट डाउन किया कि यहाँ पे ये चैलेंज होता है। कॉम्पिटिटर की बात ये तो, तो डायरेक्ट कॉम्पिटिटर से ये ये इनडायरेक्ट कॉम्पिटिटर है। डायरेक्ट कॉम्पिटिटर से मुराद ये Pakistan सुजुकी मोटर्स का डायरेक्ट कॉम्पिटिटर है, दोनों की डिमांड बहुत है। साजगार इंजन है ये नए, जिसने नई गाड़ी निकाली कि आजकल जो हमें सड़कों में नजर आ रही है वो है। दूसरा Atlas Honda, Atlas Honda lubricant बनाता है जो कि इंजन ऑयल वगैरह से रिलेटेड बाइक जरूर बनाता है, लेकिन लुब्रिकेंट्स बनाता है जो honda cars भी बनाता है, तो ये एक सम पोर्शन ऑफ रेवेन्यू का कॉम्पिटिटर है। इसी तरह गंधारा निसान भी इलेक्ट्रिक कार असेंबलर है, तो पार्ट असेंबलर है, तो ये तो ये भी इसका डायरेक्ट कॉम्पिटिटर है। बाकी सारे इनडायरेक्ट कॉम्पिटिटर्स हैं, ये जो लिस्ट डाउन किए हुए मैंने। इसके बाद उसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में, अच्छा इस बार इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस काफ़ी टाइम बाद इसने प्रॉफिट दिखाया। पिछले एक डेढ़ साल से कुछ भी प्रॉफिट नहीं, पूरा परफॉर्मेंस थी। ऑब्वियसली इसकी वजह इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन है, डॉलर की बढ़ बढ़ान है, और तो इस ये चैलेंज था। अगर इस बार अगर देखा इसका ग्रॉस प्रॉफिट पाँच से सात परसेंट, जो कि अच्छी बात है। रेवेन्यू सिग्निफिकेंटली डिक्लाइन हुआ है, लेकिन इस इस तरह की कंपनी का रेवेन्यू से ज़्यादा ना हम वॉल्यूम को देखते हैं, वॉल्यूम डिक्लाइन हुआ है तो इसलिए ग्रॉस रेवेन्यू डिक्लाइन हुआ है, लेकिन उनका नंबर से ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि नेट नंबर नेट इनका ग्रॉस खा जाता है ना वो रेवेन्यू को, तो एट the end इसका पहले ढाई अरब बचता था, अब वन पॉइंट, इसी तरह से सारे कॉस्टेस भी इसकी रेवेन्यू के हिसाब से कम होती जाए गई। एक चीज़ जो इंटरेस्टिंगली चीज़ जो मुझे नजर आई इसके अनयूजुअल मूवमेंट अदर एक्सपेंस में, जो कि है पिछले साल 1.4 अरब, डेढ़ अरब रुपए वो था एक्सपेंस था, इस साल दो सौ चौंतीस मिले। अभी अदर एक्सपेंस पे क्या है, कंपनी ने ना एनुअल अकाउंट में बताया ना ही क्वार्टरली किसी अकाउंट में बताया। मैंने लास्ट फोर अकाउंट्स घुमा के देखे, इसमें नजर नहीं आया। तो हो सकता है ये एफ एक्स गेन लॉस और डॉलर की मूवमेंट वगैरह से रिलेटेड हो, लेकिन बताया नहीं तो ये बड़ा एक इंप्रूवमेंट नजर आती है अगर इस कम हुआ है, तो इसी वजह से इसका प्रॉफिट भी थोड़ा बेहतर हुआ है पिछले बार। और five point seven four EPS है, पिछले बार दो one point nine one EPS था। तो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाइज मुझे लगता है ये इंप्रूव होना शुरू हो गई है, हो सकता है मजीद इंप्रूव, Pakistan इकोनॉमी भी इंप्रूव हुई है। और आप देखें आज का मार्केट भी अट्ठावन हज़ार पे चले गए, तो एक फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाइज भी कंपनी अच्छी है, मार्केट भी अच्छी है, तो आई थिंक इसको सोचना चाहिए इस, इस कंपनी को ना। आगे प्राइस की बात करें, अच्छा प्राइस हिस्टोरिकली अगर जाए दो हज़ार उन्नीस पे मैंने लिखा है, दो हज़ार उन्नीस पे तकरीबन दो ढाई सौ के करीब था, और दो हज़ार इक्कीस में तकरीबन साढ़े तीन सौ के करीब था, और, और दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस के मिड तक ये तकरीबन पौने चार सौ पे भी आया था। और फिर ये नीचे आना शुरू हुआ जब इम्पोर्ट रिस्ट्रिक्शन लगी कोविड के बाद, और ठक ठक ये तकरीबन सौ से भी नीचे चला गया था। उस दौरान कुछ लोगों ने उठाया, मैंने खुद एक सौ अड़तीस पे उठाया और आप भी दो सौ बारह पे। तो आई थिंक मेरे ख्याल में कंपनी उस वक्त उठाना चाहिए था एक सौ तीस से चौंतीस के दरमियान जब था, काफ़ी टाइम तक रहा उस पर उठाना चाहिए था। और फिर, फिर अब ये दो सौ पे आया है। अभी जो आने की एक जो रैली है ना, वो बेसिकली मार्केट की सेंटिमेंट्स है कि मार्केट ऊपर साइड पे जा रही है और फिफ्टी एट थाउजेंड क्रॉस कर चुकी है आज, तो हो सकता है इस वजह से इसका आया हो। लेकिन at the same time performance wise मुझे लगता है कि अभी इसने अच्छा परफॉर्म किया है और आगे भी नजर परफॉर्म करेगा इस, क्योंकि Pakistan मार्केट में डिमांड तो फुल ही है, तो मसला ही नहीं है, तो वॉल्यूम का मसला नहीं है, इसकी, इसकी रिपोर्ट रिस्ट्रिक्शन का चैलेंज है कि इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, जो कि बाजार नज़र आता है कि नहीं होगी। अभी आई नवंबर में अगला इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी, इसी, इसी मंथ में I am F review है, तो मैं समझता हूँ इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन फिलहाल मुझे एक साल छः महीने तक तो नज़र नहीं आ रही, इसके बाद पता नहीं इलेक्शन में शायद हो, तो अभी अपसाइड है शॉर्ट टर्म में तो इस, इस शेयर के लिए। बाकी अगर डिविडेंड की बात की जाए, ये ऐसा शेयर है जो डिविडेंड ना देने के बराबर देता है। पिछले साल नहीं दिया था दो हज़ार तेईस के जो ईयर हुआ, लेकिन दो हज़ार बाईस के ईयर में से पॉइंट से सात रुपये दिया था। मैं समझता हूँ डिविडेंड ना देने के बराबर है। अगर डेढ़ सौ दो सौ का शेयर है और सात रुपये दे रहा है तो आई थिंक तो एक ना देने वाली बात है। तो मैं डिविडेंड के पॉइंट से इसको कंसिडर नहीं करूंगा। हिस्टोरिकली भी इसने ज़रूर दिया है अच्छा खासा डिविडेंड, बाईस रुपये, लेकिन फिर भी हाँ, बाईस रुपये दे रहा है, ढाई सौ के तीन, तीन सौ का शेयर था इस वक्त, तो फिर मुझे नहीं लगता कि उस वक्त आपको ढाई सौ मैटर करता है, बाईस रुपये मैटर करता है तीन सौ पे।
तो डिविडेंड के पॉइंट से मैं इस शेयर को नो बोलूंगा जिसको डिविडेंड के पॉइंट से रखना है। बाकी फ्यूचर आउटलुक क्या है, जब फ्यूचर आउटलुक कार sector की अगर मैं बात करूँ तो Pakistan एक वाहिद कंट्री, वाहिद तो नहीं बोलूंगा, एशियन कंट्रीज में सबसे बड़ा शहर है, मुल्क है जो अभी भी एम्प्लॉयर्स और गवर्नमेंट गाड़ियाँ लेते हैं इस, इस, इस टाइप के कंपनीज से। मतलब इसका मुराद ये कि सबसे इन कंपनीज का सबसे बड़ा कस्टमर गवर्नमेंट है और, और कॉर्पोरेट बॉडीज है। पूरी दुनिया में गाड़ियाँ का कस्टमर जो होता है मेन यूजर होता है रादर देन कोई कॉर्पोरेट बॉडी। और लेकिन Pakistan में ये एक, एक सिंबल समझा जाता है, तो इस वजह से गवर्नमेंट एक अप्रिसिएशन पे देती है अपने एम्प्लॉय को, तो, तो इस वजह से इसकी डिमांड तो यहाँ इस वजह से तो रहेगी रहेगी। और कॉर्पोरेट बॉडीज हैं उनकी बाइंग पावर थोड़ी ज़्यादा होती है इस कंपेयर तो उनकी बाइंग पावर पर सच फर्क नहीं पड़ता। एक ही पॉइंट है। दूसरा, ये Pakistan की पॉपुलेशन जिस तरह बढ़ी तो ये और गाड़ी और निज़ाम इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है ट्रांसपोर्ट का, बसेस वगैरह प्रॉपर नहीं है, ट्रेन सिस्टम है नहीं, तो गाड़ियों पे ही काफ़ी लोग डिपेंड करते हैं, तो इसका डिमांड तो हमेशा ही रहेगी। तो ये मैं समझता हूँ एक ये फैक्टर है। दूसरी चीज़ जो, जो मुझे लग, जो, जो कि पॉजिटिव फैक्टर है इस कंपनी के sector और इंडस्ट्री के पॉइंट से। दूसरी चीज़ जो मुझे लगता है जो एक, ए, एक honda गाड़ी के लिए सबसे एज है ना, एक तो इसकी गाड़ी सुजुकी पाक जो दूसरा असेंबलर है सबसे बड़ा Pakistan सुजुकी मोटर, उससे थोड़ी बेहतर है। तो, तो इस हिसाब से मुझे नज़र नहीं आता इसका कोई और डायरेक्ट कॉम्पिटिटर कोई है। ज़रूर जापानीज गाड़ियाँ भी नज़र आती है लेकिन वो पुरानी है और उन पर इम्पोर्ट ड्यूटी के बाद उतनी महंगी पड़ती है, तो लोग इस तरह की लोकल असेंबली को प्रेफर करता है। और, और एट द सेम टाइम एक और चीज़ मैं जो मेंशन करना चाहूँगा, ये जो लोकल असेंबलिंग की का टाइम है ऑर्डर टू डिलीवरी वाला, जब आप ऑर्डर करेंगे तो सात आठ महीने के बाद मिलती है, तो ये इंडिकेट करता है डिमांड तो इनकी गाड़ी में बहुत है, बस सप्लाई का इनको चैलेंज है कि माल लाना और असेंबल करना, जो कि वहीं पे तो इनके चैलेंजेस हैं। तो इस हिसाब से मुझे अच्छा लगा इस कंपनी की फ्यूचर आउटलुक पॉजिटिव नज़र आता है। आ, मेरे ओपिनियन के मुताबिक ये ये शेयर अच्छा है, अपसाइड शॉर्ट टर्म में ज़रूर दिखा सकता है, और मुझे लगता है कि इसकी ट्रू वैल्यू दो सवा दो सौ के करीब है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और फिलहाल नहीं होनी चाहिए जब तक कंपनी परफॉर्म नहीं करती मजीद। That's it, thank you so much. I think यही आज की वीडियो थी। कोई, कोई चीज़ हो, कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो इस वीडियो में हो या कोई इंप्रूवमेंट पॉइंट हो, डेफिनेटली आप मुझे बताना, तो मैं इंशाल्लाह इसको कवर करूंगा और आगे अपनी आने वाली वीडियोस में। और अगर किसी भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो लाजमी हम चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इससे थोड़ी सी हौसला अफजाई होगी। इंशाल्लाह मजीद में इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाऊँ। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।